लास्ट एपिसोड की कहानी में आप सबने देखा कि कहानी फिर से सर्पकुंड में डूबे रुद्र के पास आ जाती है। आखिर वो नागिन ऐसा क्यों करना चाहती थी? वहीं सुनैना और रुद्र एक साथ कॉलेज जाते हैं, मगर रुद्र उसी कॉलेज में टीचर निकलता है। रुद्र के साथ हो रही अजीब घटनाओं में अब उसे खंडर वाली लड़की दिखाई देने लगती है। कौन थी वो? कोई भूत या नागिन या सिर्फ रुद्र का वहम? जानने के लिए देखिए आगे की कहानी। रुद्र अपने सामने उस लड़की को देखता है, मगर रुद्र का चेहरा दुपट्टे से ढका रहता है कि तभी उसके पीछे कोई आ जाता है और रुद्र सकपकाता सा पीछे मुड़कर देखता है तो वहां सुनैना खड़ी थी। तुम यहाँ गर्ल्स रूम में क्या कर रहे हो?
नहीं वो तो मैं बस
और रुद्र सामने देखता है कि वो लड़की अपना दुपट्टा लेकर वहां से कब की ही जा चुकी थी।
मैं आज भी नहीं देख पाया उसे।
रुद्र, तुम ठीक तो हो ना? आखिर तुम्हें हुआ क्या है? तुम इतने अजीब क्यों हो गए हो? और रुद्र और सुनैना बात करते करते बाहर आ जाते हैं। तो सर, आप मुझे घर छोड़ देंगे?
अरे तुम भी ना, मैं सर बस यहाँ कॉलेज में हूँ, बाहर तुम्हारा दोस्त ही हूँ मैं। <laughs>
और दोनों हंसते हुए गाड़ी में बैठकर चले जाते हैं। इनको जाते हुए दूर खड़ा कोई देख रहा था। कमरे की खिड़की से वही लड़की इन दोनों को जाते हुए देख रही थी। लड़की के पीछे वही नागिन रेंगती हुई आती है और अपना फन फैलाकर खड़ी हो जाती है। तो आखिर तुम मुझे मिल ही गई, अब भागना बंद। और नागिन अपने इंसानी रूप में आ जाती है और जोर से हंसती है। <laughs> तुम मुझे भूली तो नहीं हो ना? नागिन जैसे ही सामने देखती है, वहां कमरे में कोई भी नहीं था। वो भागकर खिड़की के पास जाकर देखती है तो दूर उसे जंगल के अंदर वो चलती हुई नजर आती है। कब तक यूं ही भागती रहोगी? अब वक्त आ गया है कि तुम्हें हमसे मिलना ही होगा। नागिन एक संदेश भेजती है, जिसे पाकर कमरे में एक नाग भी आ जाता है और वो भी मानव रूप में आता है और दोनों एक दूसरे से गले मिलते हैं। वसुंधरा छिपते छिपाते जंगल में एक गुफा की ओर बढ़ रही थी, मगर जैसे जैसे वो चल रही थी उसके पीछे घुंघरू की आवाज आ रही थी। वसुंधरा मुड़कर देखती है, मगर उसे कोई भी नजर नहीं आता है। अजीब बात है, मेरे हर कदम पर ये घुंघरू की आवाज कैसी है। और वसुंधरा उसी काली गुफा में घुस जाती है।
तभी गुफा के पास वाले पेड़ के पीछे से एक हाथ निकलता है। वसुंधरा गुफा में जाती है और सामने एक तांत्रिक बैठा होता है, जिसका चेहरा अंधेरे की वजह से इतना ढंग से दिखाई नहीं दे रहा था। तभी अंधेरे में बैठा वो तांत्रिक अपनी आंखें खोलता है, जो लाल थी और एकदम जानी पहचानी सी लग रही थी।
आओ वसुंधरा, आओ, क्या खबर लाई हो?
वसुंधरा तांत्रिक को कल रात में रुद्र के साथ हुई उस घटना के बारे में बताती है। वसुंधरा और तांत्रिक बात कर रहे थे कि तभी वही खंडर वाली नागिन पूड़ के पीछे से निकलती है, जिसका चेहरा अभी भी ढका हुआ था, और वो गुफा के द्वार में प्रवेश करती है। प्रवेश करते ही उसे इतना जोर का झटका लगता है कि वो दूर तक उछल कर जाती है और नदी के अंदर गिरती है। कब तक बचोगे तुम दोनों पापियों? पता नहीं रुद्र अपने आप वहां गया था या ये उसने किया है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है।
हम्म तो ये बात है। एक काम करो, तुम ये नींबू ले जाओ और इसे रुद्र के कपड़े की जेब में रख देना। अगर अब वो उस नागिन के संपर्क में आया तो ये लाल हो जाएगा और फिर हमारी बारी है चाल चलने की। हा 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 हा।
वसुंधरा हाथ जोड़कर वहां से जाने लगती है, पर वो रुक जाती है। एक सवाल पूछना था, आप तांत्रिक भैरव बाबा ही हो ना? वसुंधरा जैसे ही ये बोलती है, तांत्रिक अपनी लाल आंखों से वसुंधरा पर आग की लपटें फेंकता है।
मूर्ख औरत, तू हमसे ऐसा सवाल कर रही है? हाँ, मैं सदी का महान तांत्रिक भैरव ही हूँ। चली जा यहाँ से, वरना मैं तुझे भस्म कर दूंगा।
और वसुंधरा डरकर वहां से भाग जाती है। वसुंधरा के जाते ही तांत्रिक भैरव गुफा से बाहर रोशनी में आता है। तांत्रिक का चेहरा जला हुआ था और उसके हाथ पांव भी जले हुए थे। तांत्रिक की आंखें गुस्से से लाल होती हैं। तभी तांत्रिक फिर से वो बुरा दिन याद करता है और जोर से चिल्लाता है।
नीलम कनिष्क, तुम दोनों ने बहुत गलत किया था। मैं बदला जरूर लूंगा, मगर पहले वो अधूरा काम तो पूरा कर लूं जो सालों से नहीं कर सका।
भैरव वही तांत्रिक था जिसे नीलम और कनिष्क ने चांदनी को बचाने के लिए गुफा में जला दिया था। भैरव सिंह तब से अंधेरे में ही रहने लगा था और वो फिर से गुफा में जाकर बैठ जाता है। दोनों नाग नागिन अपने मानव रूप में मिल गए थे, मगर आखिर वो थे कौन?
मानसी, क्या हुआ? तुम इतनी घबराई हुई क्यों थी? वो मिली थी क्या?
अमन, आज वो मेरे सामने ही थी और मैं कुछ भी नहीं कर सकी।
कोई बात नहीं मानसी, तुमने कोशिश तो की। अब हमें जल्दी ही कुछ करना होगा।
अमन और मानसी भी नाग नागिन बनकर वहां से चले जाते हैं।
रुद्र और सुनैना घर की ओर जा ही रहे थे, मगर रुद्र का ध्यान अभी भी उसी लड़की की ओर था और वो सुनैना की बातों पर ध्यान नहीं दे पा रहा था। रुद्र, जानते हो जब मैं छोटी थी तो मेरा कोई भी दोस्त नहीं होता था, क्योंकि मैं बहुत सुंदर थी और सब लड़कियां मुझसे जलती थी। और एक दिन मुझे एक लड़का पसंद आया, मगर उसने मेरी ही दोस्त को प्रपोज कर दिया और तब से ही मैं ये टूटा दिल लेकर इधर उधर भटक रही हूँ। रुद्र कुछ नहीं बोलता है। रुद्र, तुम सुन रहे हो ना? रुद्र! सुनैना रुद्र को होश में लाती है। इसका मतलब तुमने अभी तक कुछ भी नहीं सुना। तुम भी बाकियों के जैसे ही हो रुद्र। गाड़ी रोको, मुझे तुम्हारे साथ नहीं जाना है।
आ, आ, नहीं सुना ना ऐसी बात नहीं है।
सुनैना जोर जोर से रोने लगती है। तभी रुद्र उसके करीब जाकर उसके आंसू पोंछता है। रुद्र को करीब पाकर सुनैना ही बहकने लगती है और दोनों के बीच में किस होने ही वाली होती है। मगर अचानक चलती हुई गाड़ी के बोनट के ऊपर एक विशाल नाग उछलकर आ गिरता है। ये देख दोनों डर जाते हैं और नाग अपना फन फैलाकर कांच के ऊपर वार करता है। बार बार फन की चोट से कांच भी टूटने लगता है, जिससे रुद्र घबराकर गाड़ी पर से हाथ हटा लेता है। सुनैना और रुद्र की आंखें डर के मारे फटी हुई थी। रुद्र, ये ये क्या है? और उनकी गाड़ी एक पेड़ से जाकर टकरा जाती है। तभी वो नाग उछलकर वहां से चला जाता है और गाड़ी टकराने से दोनों बेहोश हो जाते हैं। कुछ देर में सुनैना को होश आता है और वो रुद्र की जगह बैठकर गाड़ी ड्राइव कर उसे घर लाती है। घर आते ही रुद्र भी होश में आता है। अच्छा हुआ तुम होश में आ गए, मुझे बहुत चिंता हो रही थी तुम्हारी। वैसे तुम्हें अधिक चोट नहीं लगी है, मगर फिर भी तुम आराम करो।
माँ माँ कहाँ है?
आंटी तो कहीं बाहर गई हैं। अच्छा अब मैं भी जाती हूँ यहाँ से। और सुनैना के जाने के बाद वसुंधरा काली शॉल को ओढ़े घर के अंदर घुसती है, जिसे रुद्र चोर समझकर दबोच लेता है।
चोर चोर! तेरी इतनी हिम्मत। अभी रुक तुझे मैं बताता हूँ।
अरे रुद्र, ये चोर नहीं, मैं हूँ तेरी माँ।
माँ ये क्या हाल बना रखा है आपने? और आप ऐसे चोरों की तरह क्यों घुस रही थी?
वो बेटा, मैं बस ऐसे ही, मुझे ठंड लग रही थी तो मैं बस, अब पर तुझे क्या हुआ? रुद्र वसुंधरा को आधी अधूरी बातें बताता है। कोई बात नहीं बेटा, तू अब आराम कर। वसुंधरा वहां से चली जाती है। कहीं रुद्र जिसे नाग समझ रहा है वो कहीं वही नागिन तो नहीं? मुझे ये नींबू कल उसके कपड़ों में डालना ही होगा। और दोनों सो जाते हैं। जंगल में जिस नाग ने रुद्र पर हमला किया था वो अमन ही था, जो खंडहर के अंदर पहुंचता है।
अमन मानसी के पास वापस जाता है। अमन घायल अवस्था में होता है। अमन को देख मानसी घबरा जाती है। अमन, तुम्हें ये चोट कैसे लगी?
मानसी, वो मैं वहां उसके पास था।
और अमन मानसी को सारा घटनाक्रम बताता है। तो तुम पर हमला किसने किया? क्या उसने ही?
नहीं, वो नहीं थी। मानसी, जब गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ तो मुझ पर किसी ने हमला किया। कोई लाल रोशनी की शक्ति मुझ पर आ गिरी और मैं घायल हो गया। हो ना हो वहां कुछ तो गड़बड़ थी। कोई अदृश्य शैतानी शक्ति थी जिसके बीच रुद्र कैद है।
पर तुम वहां करने क्या गए थे?
मुझे लगा कि अगर मैं उसके करीब जाऊंगा तो नागिन हम तक जरूर आएगी, मगर उससे पहले ही ये सब घटना हो गई।
अमन और मानसी आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी खंडर की दीवार पर नागिन की बड़ी परछाई नजर आती है, जो जोर जोर से हंस रही थी। तुम दोनों जो करना चाहते हो मैं सब जानती हूँ, मगर तुम मुझे नहीं रोक सकोगे। मेरे रास्ते में आना बंद कर दो, वरना। और दोनों एक दूसरे को इशारा करते हैं। अमन गायब हो जाता है और मानसी पलटकर देखती है तो वही नागिन सामने खड़ी होती है। नागिन मुड़कर जाने लगती है, तभी वो पलटती है तो अमन उसके ठीक पीछे खड़ा रहता है। नागिन दूसरी ओर से जाने लगती है तो अमन और मानसी अपने सांपों को भी चारों ओर खड़ा कर देते हैं। अब नागिन चारों ओर से घिर चुकी थी। ये देख वो घबरा जाती है। हट जाओ मेरे रास्ते से। क्या होगा अब? क्या इस नागिन के इरादों को अमन और मानसी रोक सकेंगे? आखिर ये नागिन है कौन और चाहती क्या है? वहां रुद्र की बेचैनी अब बढ़ती जा रही थी। रुद्र कुछ समझ नहीं पा रहा था और वसुंधरा की चाल भी अभी राज ही थी। कहानी में कौन अच्छा है और कौन बुरा, ये जानने के लिए आपको ऐसे ही आगे भी देखते रहना होगा। देखते रहिए नागिन सीजन 6 केवल anim stories पर। Thanks for watching. कहानी जारी रहेगी। कैसा लगा आपको हमारा आज का एपिसोड? हमें लाइक और कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। आगे के एपिसोड देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल anim stories और हाँ, बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाले सारे एपिसोड्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। New episodes only anim stories पर।